Hello guys, welcome back on my YouTube channel. और आज अपन देखो एक न्यू टॉपिक जो लेके आए हैं वो है एल्गी। एल्गी का हालांकि पहले से अपन स्टार्ट कर रखे हैं और आज एल्गी के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन इस टॉपिक में से जो असिस्टेंट प्रोफेसर माने या फिर अपन कह सकते कोई भी स्कूल लेक्चरर हो, फर्स्ट ग्रेड हो, उन सब के अंदर बॉटनी के जो क्वेश्चंस है एल्गी के रिगार्डिंग वो हमेशा इसमें से पूछे जाते हैं। कई क्वेश्चंस ऐसे बताऊंगा जो हर बार रिपीट होते हैं। तो सबसे पहले अपन स्टार्ट करते हैं कि जो एल्गी का जो सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन होता है उसे अपन वैसे देखो इसमें किस में रखते हैं, इसको THALLUS के अंदर रखा जाता है। थैलोफाइट्स, एल्गी और फंजाई और ब्रायोफाइट वगैरह ये जो हैं किसमें रखे जाते हैं, थैलोफाइट्स के अंदर रखे जाते हैं। मतलब इनमें THALLUS की एक स्ट्रक्चर पाई जाती है जो यूनिसेलुलर हो सकता है, मल्टी सेलुलर हो सकता है। तो उसके आधार पर सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन जो होता है वो यूकैरियोटिक होता है। यूकैरियोटिक के अलावा ऑटोट्रॉपिक होते हैं, अपना भोजन जो है वो स्वयं बना सकते हैं। और सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन जो है या फिर THALLUS अपन कहते हैं तो THALLUS के टाइप्स अपन कह सकते हैं। THALLUS जो है वो यूनिसेलुलर हो सकता है। ये मैंने थोड़ा सा इसलिए लिखा है ताकि आपको ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करना पड़े। काफ़ी टाइम लगता है इसमें, मेहनत भी काफ़ी लगती है, लेकिन फिर भी चलो कोई बात नहीं, कर लेते हैं कोशिश थोड़ी। यूनिसेलुलर THALLUS है और दूसरा प्रकार का है मल्टी सेलुलर THALLUS। देखो दो प्रकार के अपन THALLUS जान सकते हैं। यहाँ पर सबसे पहले अपन देखेंगे कि यूनिसेलुलर THALLUS जो है present in all classes, mostly सभी क्लासेस में कोई ना कोई मेंबर ऐसे होंगे जिनके अंदर THALLUS कैसा होगा, यूनिसेलुलर, कोई ना कोई सेल मिल ही जाएगी आपको। लेकिन एक्सेप्शन ऐसे हैं जैसे क्लोरोफाइसी, कैरोफाइसी, कैरोफाइसी, फियोफाइसी, और ये जो एग्जाम्पल है इनके अंदर मोस्टली सभी जो है वो कैसे होते हैं, मल्टी सेलुलर होते हैं। इनके अंदर है वो यूनिसेलुलर ज़्यादा देखने को नहीं मिलते हैं। और इस, इनके दोनों के अलावा जो भी क्लासेस है सब में कहीं ना कहीं आपको यूनिसेलुलर है वो देखने को मिल ही जाएंगे, इन दोनों में नहीं मिलते हैं जनरली, गेमेट्स को छोड़कर गेमेट्स हो सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा और अगर अपन देखेंगे, जैसे मान लो कि ये क्लास है एक या फैमिली है या फिर ये ऑर्डर है, वैसे तो ऑर्डर के नाम से दे रखा है क्रिप्टोमोनाडेल्स, क्रिप्टोमोनाडेल्स, इसमें मोस्टली जो सेल्स होती है वो कैसी होती है, यूनिसेलुलर के नाम से होती है। मोस्टली सेल्स कैसी होती है, यूनिसेलुलर होती है, ठीक है। Only unicellular cells are include in this order, ठीक है, जैसे हेलिया, सेनिया, ठीक है। एक अपन देखेंगे इसमें जो यूनिसेलुलर का जो THALLUS है वो कितने प्रकार के हो सकते हैं। यूनिसेलुलर THALLUS तीन प्रकार के हो सकते हैं। यहाँ पर फर्स्ट अपन देखेंगे एमीबॉइड THALLUS, ए प्रकार का एमीबॉइड के नाम से भी है, ऐसी कोई भी सेल्स हो जिसमें सेल वॉल का अभाव हो और मूवमेंट करने के आधार पर अपन कह सकते हैं उबड़ खाबड़ हो सकती है, कोई प्रॉपर आकृति या कोई शेप नहीं होती है, उसे क्या कहते हैं, एमीबॉइड के नाम से जानते हैं। तो यहाँ पर एमीबॉइड को दूसरा अपन कह सकते हैं राइजोपोडियल, जिनमें मूवमेंट करने के लिए राइजोपोडिया जैसी एक्स्ट्रा स्ट्रक्चर्स है वो निकलती है, कुछ इस प्रकार की जैसी स्ट्रक्चर है, यहाँ पर अपन कह सकते हैं इस प्रकार के राइजोपोडिया वगैरह पाए जाते हैं। प्रॉपर सेल स्ट्रक्चर नहीं होती है, वेरिएबल सेल होती है। क्यों होती है? क्योंकि इनमें सेल वॉल जो है वो क्या होती है, एब्सेंट होती है, सेल वॉल का अभाव होता है, केवल साइटोप्लाज्म सेल मेम्ब्रेन से घिरा हुआ होता है, उसके कारण से उनकी आकृति प्रॉपर रूप से नहीं बैठ पाती है। ठीक है, तो इनमें क्या होते हैं, राइजोपोडिया प्रेजेंट होते हैं। किसके लिए होते हैं? वो सीधी सी बात है, लोकोमोशन के लिए होते हैं, मूवमेंट करने के लिए होते हैं। इसमें जैसे एग्जाम्पल में अपन देखेंगे क्राइसोफाइसी, क्राइसोफाइसी के जो मेंबर हैं इनमें कौन सी सेल्स पाई जाती है, यूनिसेलुलर जो है एमीबॉइडल सेल्स वगैरह है वो पाई जाती है। जैसे एग्जांपल में देखेंगे राइजोक्राइसिस। ठीक है, आगे अपन देखेंगे इसी में कि यूनिसेलुलर कैसे हो सकती है, नॉन मोटाइल प्रकार की हो सकती है। यूनिसेलुलर नॉन मोटाइल यदि होगी तो उसे अपन क्या कहेंगे, कोकोइड के नाम से जानते हैं, और प्रोटोकोकोइड भी आप इसे कह सकते हो। ये कैसे होती है, नॉन मोटाइल होती है, इनमें फ्लेजिला जैसी कोई भी स्ट्रक्चर नहीं पाई जाती है, तो ये कैसे होती है, नॉन मोटाइल होती है, अगतिशील होते हैं, कोकोइड के नाम से जानते हैं, प्रोटोकोकोइड के नाम से आप कह सकते हो। ठीक है, एग्जाम्पल किसमें है, नॉन मोटाइल सेल कहाँ पाई जाती है, तो साइनोफाइसी। साइनोफाइसी में मोस्टली सेल्स को कैसी होती है, नॉन मोटाइल होती है। एक रोडोफाइसी कह सकते हैं अपन, रोडोफाइसी में भी क्या होती है, नॉन मोटाइल सेल्स होती है, अगतिशील वाली कोशिकाएं ज़्यादा होती है। और एक क्लोरोफाइसी में कुछ कोशिकाएं होती हैं, आ, कुछ सेल्स होती हैं या फिर कुछ मेंबर्स होते हैं। जेंथोफाइसी, इनमें भी कुछ मेंबर्स होते हैं जो कैसे होते हैं, नॉन मोटाइल होते हैं। इसी का अगला अपन देखेंगे सी पार्ट देखेंगे मोटाइल। कुछ जो मेंबर हैं उनमें कैसा होता है, thallus यूनिसेलुलर होता है लेकिन मूवमेंट करने वाला होता है। जैसे अपन एक एग्जांपल अपन देखेंगे, सभी जो एल्गी है वो कैसे होते हैं, सभी एल्गी में कहीं ना कहीं यूनिसेलुलर जो होती है वो सेल्स कैसी होती है, मोटाइल होती है। एक्सेप्शन के रूप में अगर अपन देखेंगे साइनोफाइसी में मोटाइल सेल नहीं होती है, नॉन मोटाइल होती है, जो अभी अपन देखा भी यहाँ पर। तो साइनोफाइसी में नॉन मोटाइल सेल होती है, बेसिलेरियोफाइसी डायटम्स में नॉन मोटाइल सेल्स होती है, रोडोफाइसी में बताई दिया मैंने आपको। ये तीनों ऐसे हैं, इनमें जो है मोटाइल यूनिसेलुलर सेल्स नहीं पाई जाती है। इनके अलावा मोस्टली जितने भी एल्गी के मेंबर हैं उनमें कहीं ना कहीं मोटाइल या गतिशील जो है कोशिकाएं यूनिसेलुलर एक कोशिकीय सेल्स पाई जाती है। ठीक है, यहाँ पर अपन देखेंगे फियोफाइसी। ठीक है, फियोफाइसी में केवल जू स्पोर और गेमेट्स को छोड़कर नॉन मोटाइल सेल होती है। इसका मतलब फियोफाइसी भी इस कैटेगरी में आता है। इनमें लेकिन एक्सेप्शन है कि इसमें जू स्पोर जो होते हैं वो मोटाइल होते हैं और इनके जो गेमेट होते हैं वो भी कैसे होते हैं, मोटाइल होते हैं। इनके अलावा सभी सेल्स कैसी होती है, यूनिसेलुलर नॉन मोटाइल होती है। वैसे भी देखो फियोफाइसी के जो मेंबर होते हैं वो मल्टी सेलुलर होते हैं। ठीक है ना, आगे अपन देखेंगे, यहाँ पर अपन देखेंगे तो ये जो कंडीशन है फ्लैजिलेटेड अपन जो पढ़ रहे हैं फ्लैजिलेटेड के आधार पर देखो फ्लैजिला जो टर्म है क्या है, साइटोप्लाज्म का जो एक्सटेंट बाहर की तरफ निकलता है, फिलामेंट बाहर की तरफ जो निकलता है साइटोप्लाज्मिक फिलामेंट, उसे अपन क्या कहते हैं, फ्लैजिला कहते हैं। ठीक है, फ्लैजिला एक तो ये कंडीशन होती है कि सेम आकृति है, सेम शेप है, सेम लंबाई है, सेम लंबाई वाली जो फ्लेजिला है उसे अपन क्या कहते हैं, आइसोकोनेट के नाम से जानते हैं, ठीक है। सिमिलर लेंथ वाली जो फिला आ, क्या होती है, फ्लेजिला, कसाभिका, कसाभिका जिसकी लंबाई लगभग सेम हो उसे अपन क्या कहते हैं, आइसोकोनेट के नाम से जानते हैं। जिनकी लंबाई डिफरेंट होती है, लंबाई, लंबाई जो है अनइक्वल होती है, ठीक है, डिफरेंट टाइप की लंबाई होती है, उसे अपन क्या कहते हैं, हेट्रोकोनेट के नाम से जानते हैं। दो टर्म है, आइसोकोनेट और हेट्रोकोनेट। सेम लंबाई आइसोकोनेट, डिफरेंट लंबाई हेट्रोकोनेट, ठीक है। एक अपन देखेंगे जो यूग्लिना जो टर्म है, जो एनिमल और प्लांट किंगडम का क्या है, कनेक्टिव लिंक है, उसमें वैसे देखा जाए तो कैसा होता है, सिंगल फ्लेजिला इसमें देखने को मिलती है, लेकिन सेल वॉल नहीं पाई जाती है, जो एक एनिमल का करेक्टर है। इनमें फोटोसिंथेसिस पाया जाता है, प्लांट का है, सेल वॉल नहीं पाई जाती है, एनिमल का करेक्टर है यूग्लिना, जिसमें केवल एक कसाभिका पाई जाती है, सिंगल ओनली, ठीक है। एक है फेकोटस, फेकोटस जिसके अंदर दो फ्लेजिला पाई जाती है, और इसके अलावा जो क्लेमाइडोमोनास है उसमें पाई जाती है, क्लेरोगोनियम है उसमें दो फ्लेजिला पाई जाती है, जो अपन सभी जानते ही हैं। तीन फ्लेजिला वाले कुछ एग्जाम्पल इंपॉर्टेंट है जिसमें तीन फ्लेजिला पाई जाती है। यहाँ पर आप देखोगे जेंथोफाइसी के कुछ मेंबर्स हैं, और जेंथोफाइसी के अलावा अगर अपन देखेंगे क्राइसोफाइसी के कुछ मेंबर्स हैं, इसके अलावा देखोगे डायनोफाइसी के कुछ मेंबर्स हैं, जैसे यहाँ पर आप देखोगे गाइनोडीनियम, गाइनोडीनियम जो है वो किसका है, डायनोफाइसी का एग्जाम्पल है, और इसके अंदर भी कैसी होती है, तीन फ्लेजिला देखने को मिलती है। अगले इसी में अपन आगे बढ़ाते हुए अपन देखेंगे कि ऐसे मेंबर जिनमें चार फ्लेजिला पाई जाती हो, तो चार फ्लेजिला वाले अगर अपन देखेंगे यहाँ पर पायरे, पायरे मिमोनास, पायरे या फिर अपन कह सकते हैं पीरा मिमोनास, पीरामिमोनास के नाम। इसमें चार फ्लेजिला के जो मेंबर है यूनिसेलुलर, उनमें कितने पाए जाते हैं, चार फ्लेजिला जनरली देखने को मिलती है। सेकंड अपन देखेंगे जो thallus है वो किस प्रकार का है, मल्टी सेलुलर जो thallus है वो जनरली देखने को मिलता है, ठीक है ना। कुछ में यूनिसेलुलर है, कुछ में मल्टी सेलुलर, मल्टी सेलुलर ज़्यादा देखने को मिलता है। तो यहाँ पर मल्टी सेलुलर जो thallus है उनका, उनके अंदर जो कोशिकाएं हैं उनका अरेंज अलग अलग प्रकार से हो सकता है। देखो एक तो होती है कि भाई सभी colony बनाकर रहे, जैसे यहाँ पर ये कोशिकाएं हैं आपस में एक दूसरे के साथ में कैसे रहे, colony बनाकर रहे, ये कंडीशन है। कुछ में ऐसी कंडीशन है कि फिलामेंट के रूप में पाए जाते हो, ये क्या रहते हैं, फिलामेंट बनाकर रखते हैं सेल्स। मल्टीसेलुलर होते हैं, एक से अधिक कोशिकाएं होती हैं, लेकिन फिलामेंट्स के रूप में पाए जाते हैं।
ये स्ट्रक्चर पाई जाती है, ठीक है। तो एक तो सिनोबियल, सिनोबियल का मतलब होता है कोई भी COLONY के रूप में पाई जाती हो, और COLONY भी इस प्रकार की COLONY जिसमें सेल्स हो वो कैसे हो, नंबर ऑफ सेल्स फिक्स हो, स्टैंडर्ड नंबर हो, उनकी शेप है वो फिक्स हो, सभी सेल्स जो है वो अलग-अलग फंक्शन अपना मतलब इक्वल रूप से फंक्शन करे, साइटोप्लाज्म एक दूसरे से जुड़ी हुई हो, तो उसे क्या कहते हैं, साइ-, आ, सिनोबियल प्रकार की COLONY कह सकते हैं, ठीक है। कुछ फिलामेंटस के रूप में भी हो सकते हैं मल्टीसेलुलर THALLUS ALGAE के अंदर, कुछ नलिकाओं के रूप में हो सकती है जैसे साइफोनियस, साइफोनियस मतलब नलिकाओं के रूप में, वाउचेरिया जैसे है, नलिकाओं के रूप में पाया जाता है। यहाँ पर अपन देखेंगे कुछ जो होती है वो पेरेन्काइमेटस, मतलब सेल्स आपस में मिलकर एक टिश्यू के रूप में काम करने लगती है, उसे अपन क्या कहते हैं, पेरेन्काइमेटस प्रकार का सिस्टम कह सकते हैं। आगे आप देखोगे सिमिलर फंक्शन ऑफ सेल्स, कि कुछ ऐसा THALLUS होते हैं जिनमें सभी कोशिकाएँ अलग-अलग फंक्शन क्या करती हैं, फंक्शन शो करती है। यहाँ पर अपन देखेंगे, यहाँ पर अपन देखेंगे कि इसमें सभी सेल्स जो है वो एक जैसा काम करती है, ठीक है, मतलब उनमें काम का विभाजन नहीं होता है, तो सभी कोशिकाएँ क्या करती है, समान काम करती है। उस जैसे एग्जांपल नॉस्टॉक और स्पाइरोगायरा। कुछ THALLUS ऐसे होते हैं इनमें लेबर का काम डिफ्रेंशिएट होता है, मतलब कुछ विशेष कोशिकाएँ विशेष काम करती है, उनके अलावा कुछ अलग कोशिकाएँ हैं वो विशेष प्रकार का अलग काम करती है, अपना अपना काम डिफ्रेंशिएट करके रखते हैं, उसे अपन कह सकते हैं डिवीजन ऑफ लेबर। अलग-अलग काम जो है वो विभाजन करके अपना रखते हैं, जैसे यूलोथेरिक्स और एक्टोकार्पस। एक्टोकार्पस और यूलोथेरिक्स में कोशिकाएँ जो हैं उनमें अपना काम का क्या होता है, विभाजन होता है कि ये कोशिकाएँ हैं ये पर्टिकुलर फंक्शन करेगी, ये पर्टिकुलर कोशिकाएँ हैं वो ये पर्टिकुलर फंक्शन करेगी। तो ये कंडीशन जनरली देखने को मिलती है किसमें, यूलोथेरिक्स और एक्टोकार्पस के अंदर। अब अपन देखेंगे कि जो फर्स्ट अपन अगर इसको देखें मल्टी सेलुलर में, तो पहला आ जाएगा COLONY, कि कोशिकाएँ जब एक साथ रहे और एक साथ काम करे तो उसे क्या कहते हैं, COLONY कहते हैं। ये COLONY परमानेंट हो सकती है या कुछ टाइम के लिए कुछ मिलकर एक साथ काम करने की इनकी नीति भी हो सकती है। अगर एक साथ मिलकर काम करते हैं उसे क्या कहते हैं, एग्रीगेट कहते हैं। तो एग्रीगेशन है वो कह सकते हैं, COLONY के रूप में पाए जा सकते हैं, इनके अलग एग्जाम्पल हैं। तो यहाँ पर, अ, कुछ विशेष प्रकार के जो एग्जाम्पल हैं जो एग्जाम में पूछे गए हैं ये आपको याद रखने हैं। टाइप ऑफ कॉलोनीज, कौन से कौन से कॉलोनीज हैं, जैसे पहला आ जाएगा पालमिलोइड्स, पहली COLONY पालमिलोइड्स। इनमें ना तो संख्या फिक्स होती है, प्रत्येक सेल साथ जरूर रहती है, लेकिन सभी सेल्स अपना अपना फंक्शन अलग-अलग करती है, ठीक है। एक कोशिका को दूसरी कोशिका से कोई मतलब नहीं है, दूर दूर। इसका मतलब सभी कोशिका साथ में रहते हुए भी अपना अपना काम करती है। Number of cell division, uh, fix नहीं है उनमें।
ठीक, इसके अलावा इनमें पोलैरिटी कोई ज़रूरी नहीं है कि ये एंड है ये दूसरा एंड है, पोलैरिटी नहीं पाई जाती है। इसलिए ऐसे अनडिफाइंड सेल्स जो होती है या अनडिफाइंड जो COLONY होती है, जैसे पालमिलोइड्स, कुछ विशेष काम करने के लिए एक साथ इकट्ठी होती है, ठीक है ना, इसलिए परमानेंट COLONY नहीं कह सकते अपन। और दूसरी चीज़ कैसी होती है, नॉन मोटाइल सेल्स इसमें पाई जाती है। कैसे होती है, नॉन मोटाइल कोशिकाओं की बनी हुई COLONY है, परमानेंट नहीं होती। जैसे एग्जाम्पल अपन देखेंगे फियोफाइसी, फियोफाइसी में जैसे माइक्रोसिस्टिस है और ये एफेनोथीस है, ये कोशिका कुछ टाइम के लिए एग्रीगेट होती है, काम करती है, अलग-अलग काम करती है, लेकिन बचाव रहता है। इनके ऊपर, अ, म्यूसिलेज जो है उनका मैट्रिक्स क्या पाया जाता है, उसका लसलसा पदार्थ है वो चारों तरफ पाया जाता है जो इनकी प्रोटेक्शन करता है। जैसे एक एग्जाम्पल और है ग्लियोकैप्सा, ये भी किस प्रकार का एग्जाम्पल है, तो ये आपको याद रखना पालमिलोइड्स। ये कई बार एग्जाम्पल पूछे जाते हैं अभी, पालमिलोइड्स के कौन से कौन से एग्जाम्पल्स आपको याद रखने हैं, ठीक है ना। आ, इसके अलावा अगर अपन देखेंगे फियोफाइसी के अलावा क्लोरोफाइसी और जेंथोफाइसी में भी कुछ ऐसी कॉलोनीज बनाई जाती है जो पालमिलोइड प्रकार की होती है। सबसे बेस्ट, सेकंड अगर अपन देखें डेंड्रोइड, ये सभी जो, अ, सेल्स है वो आपस में COLONY के रूप में रहती है और एक ट्री के रूप में आकृति बना लेती है। डेंड्रोइड मतलब होता है ट्री जैसी कोई COLONY बना ले, आड़ी टेढ़ी कोई भी मतलब वेरिएबल प्रकार की, तो वह ट्री जैसी दिखाई देती है, एक वृक्ष के रूप में दिखाई देती है, उसे अपन क्या कहते हैं, डेंड्रोइड के नाम से जानते हैं। जैसे यहाँ पर अपन देखेंगे साइनोफाइसी, साइनोफाइसी के जो सेल्स है वो आपस में मिलकर, क्योंकि साइनोफाइसी में वैसे भी मेंबर्स कैसे होते हैं, फिलामेंटस प्रकार के होते हैं। अगर वो फिलामेंटस एक जगह आएंगे, COLONY के रूप में रहेंगे, तो एक प्लांट जैसी ब्रांचेज के रूप में दिखाई देंगे, सीधी सी बात है, इसलिए इसमें देखने को मिलता है। साइनोफाइसी के एग्जाम्पल अगर अपन देखेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा केमीसाइफोन, केमीसाइफोन किसका, साइनोफाइसी का। एक आ जाएगा क्राइसोडेंड्रॉन, क्राइसोडेंड्रॉन ये भी किसका, साइनोफाइसी का मेंबर है। आगे अपन देखेंगे क्लोरो, कुछ ऐसे हैं डेंड्रॉन जो बनाते हैं वो क्लोरोफाइसी के मेंबर भी बनाते हैं, क्लोरोफाइसी के मेंबर कौन से मेंबर, जैसे प्रासाइनोक्लेडस, पैरासाइनोक्लेडस, ये भी एक एग्जाम्पल है जो क्लोरोफाइसी का है और डेंड्रॉन प्रकार की जो कॉलोनीज है वो बनाता है, ठीक है। आगे अपन देखेंगे कुछ एमीबॉइड COLONY बनती है जो भी फिक्स होती है हालांकि, लेकिन कोई खास नहीं है इतना। एक सबसे इंपॉर्टेंट जो है सिनोबियन, सिनोबियम COLONY। सिनोबियम मैंने अभी भी बताया, number of cells, number of cells are fix, number of cells are fix होती है और COLONY की जो साइज होती है वो राउंडेड होती है। और दूसरी चीज़ है सिनोबियम है, सेल्स कैसी होती है, मोटाइल प्रकार की होती है, इनमें फ्लैजिला प्रेजेंट होती है, सभी सेल्स है आपस में साइटोप्लाज्मिक कनेक्शन के द्वारा ढकी हुई रहती है। जैसे यहाँ पर अपन देखेंगे तो इस प्रकार से ये सेल्स आपस में जैसे दो किनारों पे जुड़ी हुई है, तो यहाँ पर क्या है, साइटोप्लाज्मिक कनेक्शन के द्वारा जुड़ी हुई रहती है। सभी सेल्स है वो एक साथ में फंक्शन करती है, ठीक है। तो ये इनको आपस में काम जो है वो भी क्या करते हैं, डिवाइड कर सकते हैं, थोड़ा बहुत साइटोप्लाज्मिक इंटरेक्शन शो करते हैं, एक दूसरे के साथ में आदान प्रदान सिग्नल आपस में दे सकते हैं, किस साइड में मूवमेंट करना है वो चीज़ सभी कर सकते हैं। ये एग्जाम्पल में देखेंगे क्लोरोफाइसी, सबसे बेस्ट एग्जाम्पल सिनोबियम के नाम से आपको याद रखना चाहिए। मोटाइल COLONY है, कैसी है, मोटाइल, फ्लैजेला पाई जाती है और डिफाइंड COLONY होती है, नंबर ऑफ सेल्स फिक्स होते हैं, मैट्रिक्स के द्वारा घिरी हुई रहती है, मूवमेंट करने वाली होती है, फ्लोटिंग करने वाली होती है, ठीक है। इनमें पोलैरिटी पाई जाती है, इन COLONY में क्या होती है, पोलैरिटी विशेष करेक्टर पाई जाती है। एग्जाम्पल अपन देखेंगे क्लोरोफाइसी, जैसे गोनियम। गोनियम जो मेंबर है इनके अंदर कोशिकाओं की जो COLONY होती है उसमें कितनी कोशिकाएं हो सकती है, चार से बत्तीस कोशिकाएं एक दूसरे के साथ में पाई जाती है। और COLONY कैसी होती है, मूवमेंट करने वाली होती है, मोटाइल COLONY होती है। सबसे बड़ा आपको याद रखना है कि ये जो होती है वो कैसे होती है, सिनोबियल COLONY मतलब मोटाइल COLONY होती है। मोटाइल COLONY से rpsc फर्स्ट ग्रेड में और स्कूल अपन उसे कह सकते हैं कॉलेज लेक्चर में भी क्वेश्चन पिछली बार भी आया था इससे तो, ठीक है। एक अपन देखेंगे पेंडोराइना, पेंडोराइना भी कैसी है, मोटाइल COLONY है, सिनोबियल COLONY है। नंबर ऑफ सेल्स कितनी है, चार से बत्तीस सेल्स हो सकती है। यूडो, यहाँ पर देखो यूडोराइना मोटाइल COLONY है, सिनोबियल COLONY है, नंबर ऑफ सेल्स कितनी है, सोलह से चौंसठ पाई जाती है। आ, प्लियो, प्लियोडोराइना, यहाँ पर प्लियोडोराइना जिसमें बत्तीस से एक सौ अट्ठाईस कोशिका के आसपास पाई जाती है। सभी सेल्स कैसे होती है, मूवमेंट करने वाली होती है, मतलब सिनोबियल कोशिका जो COLONY मूवमेंट कर सकती हो। अगला एग्जाम्पल सबसे बेस्ट अपन जो पढ़ते हैं बीएससी में हमेशा ट्वेल्थ क्लास से ही वॉल्वॉक्स, जिसमें काफ़ी संख्या के अंदर सेल्स पाई जाती है, पाँच सौ से लेकर पचास हज़ार तक की कोशिकाएं पाई जाती है और कैसे होती है, मूवमेंट करने वाली COLONY होती है, ठीक है। ये क्वेश्चन भाई सबसे इंपॉर्टेंट है, ये याद रख लेना भाई ये वाला। अगला इसमें से क्वेश्चन पिछली बार असिस्टेंट प्रोफेसर ने पूछा गया था, नॉन फ्लैजिलेटेड सिनोबियल है, सिनोबियल लेकिन कैसी है कोशिका, कैसी है, नॉन मोटाइल है। आपको याद रखना है कि ये नॉन फ्लैजिलेटेड होते हैं, सिनोबियल है मतलब एक साथ रहती है, नंबर ऑफ कोशिकाएं फिक्स रहती हैं, एक डिफाइंड आकृति होती है, ये सब कैरेक्टर उसमें है। लेकिन बस इतना अंतर है कि ये नॉन मोटाइल सिनोबियल है, ये मोटाइल सिनोबियल है और ये नॉन मोटाइल सिनोबियल है। इसका एग्जाम्पल पिछली बार ही पूछा गया था। क्लोरोफाइसी का जो मेंबर है ये देखो सेनीडेस्मस, ये एग्जाम्पल पिछली बार पूछा गया था असिस्टेंट प्रोफेसर के अंदर। सेनीडेस्मस, सेनीडेस्मस कैसा है, नॉन मोटाइल सिनोबियल COLONY है, ये आपको याद रखना है। कितने सेल्स है, चार से आठ सेल्स इसमें पाई जाती है, लेकिन सिनोबियल फॉर्म में है, लेकिन नॉन मोटाइल है, इतना आपको याद रहना चाहिए। पेडास्ट्रम, पेडियास्ट्रम। देखो पेडियास्ट्रम कैसा है, नॉन मोटाइल सिनोबियल colony है, सिनोबियल है लेकिन नॉन मोटाइल है। नंबर ऑफ सेल दो से एक सौ अट्ठाईस तक सेल्स हो सकती है, ये आपको याद रखें। इनमें और इनमें कंफ्यूजन रहता है। हाइड्रोडिक्टियन सिनोबियल है, colony के रूप में पाई जाती है लेकिन नॉन मोटाइल है। सिनोबियल जो हाइड्रोडिक्टियन है, हाइड्रोडिक्टियन का छोटा सा जो पार्ट होता है, एक यूनिट होती है, उसे क्या कहते हैं, नेटलेट कहते हैं। इसकी एक यूनिट जो होती है उसे क्या कहते हैं, नेटलेट कहते हैं। नेटलेट में कितनी कोशिकाएं पाई जाती है, कई बार पूछा जाता है, पाँच से छः कोशिकाएं इसके एक यूनिट में पाई जाती है, उस यूनिट को क्या कहते हैं, नेटलेट के नाम से जानते हैं। वाटर नेट भी किसे कहते हैं, हाइड्रोडिक्टियन को कहते हैं वाटर नेट, ठीक है ना, एक जाल के रूप में दिखाई देता है वाटर नेट। इसकी हेक्सा आकृति होती है, कुछ इस प्रकार की आकृति होती है, यहाँ पर इस प्रकार की आकृति दिखाई देती है हेक्सा प्रकार की। तो ये है हाइड्रोडिक्टियन। तो इस प्रकार से एल्गे कुछ इंपॉर्टेंट पार्ट था जो आज अपन लेके आए हैं। उम्मीद करता हूँ सभी आपको पसंद आया होगा। अगर आपको पसंद आता है तो कमेंट जरूर करके जाएं। असिस्टेंट प्रोफेसर और स्कूल लेक्चर में काफ़ी इंपॉर्टेंट आपको रहेगा ये टॉपिक। शॉर्ट नोट्स जरूर बनाते जाइए। तो आज के लिए अपनी क्लास यहीं कंप्लीट होती है। Thank you friends.